एक बार फिर से विरोधियों के निशाने पर RAJASTHAN की BJP सरकार है। इस बार सरकार पर इतिहास से छेड़छाड़ का आरोप लगा है। दरअसल RAJASTHAN बोर्ड में पढ़ाई जा रही कुछ नई इतिहास की किताबों में तथ्य को तोड़ मरोड़ कर प्रस्तुत किया जा रहा है। नई किताब में मुगल शासकों को सामूहिक हत्यारा और हिंदू शासकों को कई लड़ाइयों में जीता हुआ बताया गया है। नई किताब में नेहरू और महात्मा गांधी का जिक्र नहीं है। यहाँ तक कि महाराणा प्रताप के इतिहास को भी बदल दिया गया है। जानकारी के मुताबिक 10वीं कक्षा के छात्रों के लिए तैयार की गई सोशल साइंस की नई किताब में लिखा गया है कि महाराणा प्रताप ने अकबर को 1576 में हल्दीघाटी की लड़ाई में हराया था, लेकिन अब तक के इतिहास में इस युद्ध को बेनतीजा बताया जाता रहा है। यानी कि ना तो महाराणा प्रताप की सेना जीती थी और ना ही अकबर जीते थे। लेकिन RAJASTHAN के शिक्षा मंत्री वासुदेव देवनानी ने विभाग की कमान संभालते ही महाराणा प्रताप को हल्दीघाटी का विजेता बता दिया। वैसे ही हल्दीघाटी की लड़ाई को लेकर इतिहासकारों की अलग अलग राय है, लेकिन इस तरह से कभी भी तथ्यों को बदलने की बात सामने नहीं आई थी। इस नए अध्याय के मुताबिक महाराणा प्रताप अपनी मातृभूमि मेवाड़ की रक्षा के लिए पूरी ताकत से लड़े थे और उनकी सेना ने अकबर की सेना को हराकर दम लिया था। इससे पहले पाठ्यक्रम से अकबर महान है, इस पाठ को हटाने की बात भी सामने आई थी। वहीं शिक्षा मंत्री वासुदेव देवनानी ने इस बारे में अपने रुख को साफ करते हुए कहा कि अब तक इतिहास सही ढंग से नहीं पढ़ाया जा रहा था, अब इसे सही किया जा रहा है। देवनानी का तर्क है, यदि अकबर हल्दीघाटी का युद्ध जीतता तो फिर वो 6 बार मेवाड़ पर हमले क्यों करता।